नमस्कार दोसों फिर से स्वागत आपका एक नई वीडियो के साथ दोसों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ अगर आपके पास Vivo Y21G है या फिर 21 सिरीस का कोई भी मॉडल है तो यहां पे आप लॉक की सेटिंग कैसे कर सकते हैं अपने मोबाइल में तो आप लॉक की आप लेंगे और सिक्वरटी पर चेक कर लेते हैं और सिक्योरटी पर जाने के बाद प्रैवेसी एंड एप अनक्रिप्शन यह वाला जो उप्शन है आप इस पर क्लिक कर लेंगे अब यहां पर सिक्स डिजिट का पासवर्ट सेट करने का ओप्शन देखने को मिलेगा अग आपनी मर्जी का कोई भी एक पैटन यहां पर ड्रॉ कर देंगे दुबारा से ड्रॉ कर लेंगे और यहां पर सिक्यूरिटी कोशन का एक आंसर सेट करना है आपको ताकि अगर आप आप भूल जाते हैं कल को तो आप लॉक आप रिकवर कर सकें तो यहां पी ना देखिए सिक् सिक्यूरिटी कोशन हि भूल जाते हैं कि क्या था ठीक है तो सिक्यूरिटी कोशन कोई हो नौ मैटर कोई फरक ने पड़ता है यहां पर मैं पूदन डाल दूंगी और यहां पे भी आप चाओ तो किसी का भी नाम डाल सकते हो कुछ भी डाल सकते हो लेकिन एक ही डालना है ठीक है दन पर क्लिक कर देंगे आप यहांपे स। से एक ओप्ष्टन देखने को मिल जाएगा का arep Encryption है एक लिए और क्लिक करेंगे यहां पर मैंने तीन एप्लिकेशिंस को लॉक कर दिया है अब बाकी नहीं करूंगी और यहां पर एप लॉक टाइम वन मिनट के बाद होना चीए स्क्रीन लॉक होने के बाद या फिर जब आपकी screen लॉक को तुरंत हो जाना चाहिए तो मैं यहां पर क्लिक कर दूँगी क्योंकि यह वाला power button दबाऊंगी तो तुरंत यह भी लॉक हो जाएगा ठीक है या फिर आप यह भी कर सकते हैं जब आप अपनी app close करते हैं तो आपका लॉक हो जाना चाहिए इमिडिटली तो आप यह वाला बीच वाला option चूज कर सकते हैं अब कुछनी करना बैक कर देना है और जिस application को आपने लॉक किया था वह आप इनेबल करेंगे तो आपको इस ट्रैट से app lock डालना पड़ेगा और अगर आप अप लॉक के लिए फिंगरप्रिंट का यूज करना चाहते हैं तो उसकी वीडियो आप अलग से देख लीजेगा